हेलो फ्रेंड्स, neha ki pakshala में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं dahi vade यानी कि दही भल्ले। तो चलिए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए नमक, हींग, अजवाइन, लाल मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा, हरी चटनी, खट्टी मीठी चटनी, चीनी, बारीक कटा हुआ धनिया, एक बड़ा कप dahi, दो बड़े कप उड़द की दाल फुलोई हुई। इसे हमने तीन से चार घंटे पानी में फुलो लिया और साथ में इसमें मेथी के कुछ दाने भी फुलो लिए। उसके बाद उसे अच्छे से धो के निथार लिया है और वड़े तलने के लिए तेल। तो चलिए शुरू करते हैं अपने dahi vade बनाना। सबसे पहले हम अपनी दाल को ग्राइंड करेंगे। अब हमारी दाल पिस करके बिल्कुल तैयार है। हमने इसे बिना पानी के पीसा है। पानी डाल के दाल पीसने से गीली हो जाती है और जब हम वड़े सेकते हैं तो उनका शेप अच्छा नहीं आता और वो ज़्यादा तेल सोखते हैं। अगर आपको बिना पानी के दाल पीसने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप एक या दो चम्मच पानी डाल के अपनी दाल को पीस सकते हैं। अब हम अपने पैन में तेल डालेंगे वड़े सेकने के लिए और गैस को हाई फ्लेम पे रखेंगे। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है तब तक हम अपनी दाल में सारे मसाले मिला लेते हैं। हम इसमें अजवाइन डालेंगे, हींग डालेंगे और थोड़ा नमक डालेंगे और मिक्स करेंगे। हमने अजवाइन और हींग इसलिए ली है क्योंकि उड़द की दाल बादी होती है। अजवाइन और हींग से टेस्ट भी अच्छा आता है और वड़े हजम भी जल्दी होते हैं। हमने सारे मसाले अपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए हैं। अब हम अपने वड़े सेकने शुरू करेंगे। वड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने हाथ में पानी लगाएंगे और फिर थोड़ी सी दाल को अपने हाथ में लेंगे। पानी इसलिए लगाते हैं जिससे ज़्यादा दाल हमारे हाथ में चिपके नहीं। इस तरीके से हाथ में फैला के और इसमें एक छेद कर देंगे। अब इसको हम अपने गर्म तेल में डालेंगे।
फिर से हाथ में पानी लगाएंगे और थोड़ी सी दाल अपने हाथ में लेंगे और इस तरीके से उसको फैलाएंगे और फिर से उसमें छेद करेंगे और फिर इसको तेल में डालेंगे। हमारे वड़े एक तरफ से सिक चुके हैं तो हम इनको पलटेंगे। अब ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक चुके हैं तो अब हम इनको नॉर्मल पानी में डालेंगे। हमें अपने वड़ों को एकदम नॉर्मल पानी में डालना है, गर्म पानी में नहीं डालना है। नॉर्मल पानी में दो से तीन मिनट तक इनको भिगो के रखेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएंगे और इनका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाएगा।
अगर आपको वड़े जिस तरीके से मैंने पहले तरीके से बताए हैं उस तरीके से बनाने में दिक्कत होती है तो आप जैसे हम पकौड़े बनाते हैं उस तरीके से ये गोल गोल करके भी आप तेल में डाल सकते हैं।
अब हमारे वड़े एक तरफ से सिक गए हैं, अब हम इनको पलटेंगे। अब हमारे वड़े अच्छे से दोनों तरफ से सिक गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इनको भी नॉर्मल पानी में डालेंगे जिससे इनका भी एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। पाँच मिनट तक आप वड़ों को नॉर्मल पानी में पड़े रहने दें, ये फूल जाएंगे और इनका सारा एक्स्ट्रा ऑयल पानी में निकल जाएगा। देखिए अब हमारे सारे वड़े पानी में अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इनको एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र करेंगे।
अब हम अपने वड़ों को इस तरीके से पानी निचोड़ेंगे। आप देख सकते हो कि इनसे कितना पानी निकल रहा है और जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो पानी के साथ इसी में निकल जाएगा। इस तरीके से हमें इनको निचोड़ के और अलग रख लेना है। इस तरीके से हम अपना ये गोल वाला जो vada है उसको भी ऐसे प्रेस करेंगे और इसका सारा पानी निचुड़ जाएगा। उसके बाद इसको भी दूसरे बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। इसी तरीके से आप अपने सारे वड़ों को निकालते जाएं पानी से।
ये देखिए अब हमने सारे वड़े पानी से निकाल लिए हैं और अब इनमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल नहीं है।
हम अपने dahi में पहले चीनी और नमक मिक्स करेंगे।
दही वड़ों के लिए हमारा दही अब बिल्कुल तैयार है। अब हम अपनी दही वड़े की प्लेट्स तैयार करेंगे।
हम अपनी प्लेट में वड़े रखेंगे, ऊपर से दही डालेंगे। अब अपनी खट्टी मीठी चटनी डालेंगे, ऊपर से हरी चटनी डालेंगे, थोड़ा सा भुना जीरा डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे, ऊपर से हरे धनिए से गार्निश करेंगे।
इसी तरीके से आप अपनी बाकी की दही वड़े की प्लेट्स तैयार कर सकते हैं। लीजिए, अब हमारे दही वड़े बनके बिल्कुल तैयार हैं। ये बहुत ही सुंदर लग रहे हैं और बहुत स्वादिष्ट बने हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। इन्हें हर कोई पसंद करता है, बड़े हों या बच्चे। महिलाएं स्पेशली इनको पसंद करती हैं क्योंकि उन्हें खट्टा मीठा खाना बहुत पसंद होता है। ये लगभग हर त्यौहार पे बनाए जाते हैं। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। आप कभी भी इन्हें झटपट बना सकते हैं। इसमें जितने भी Ingredients हैं वो इजीली मार्केट में अवेलेबल हैं, इसलिए आपको बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.